हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आजकल हम कर रहे हैं, आप जानते हैं, नीट आईआईटी जेईई के लिए एक विशेष सीरीज, जिसमें कि हमने इससे पहले क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के सारे चैप्टर्स की एडिशनल एक्सरसाइज करी थी और फिर उसके बाद हमने class 11th की एडिशनल एक्सरसाइज यानी कि अतिरिक्त अभ्यास NCERT के करने शुरू कर दिए। इसी कड़ी में हमने पीछे चैप्टर टू और चैप्टर थ्री के अतिरिक्त अभ्यासों को करा। आज हम चैप्टर फोर के अतिरिक्त अभ्यासों को कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, यदि आपको समझ में आ रहा है, यदि आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं हमेशा कहता हूं, प्लीज़ शेयर जरूर कीजिए। तो फिर शुरू करते हैं चैप्टर नंबर फोर की एडिशनल एक्सरसाइज। हमारा पहला प्रश्न है जो कि इस प्रकार है, किसी सदिश में परिमाण व दिशा दोनों होते हैं, क्या दिक् स्थान में इसकी कोई स्थिति होती है, क्या यह समय के साथ परिवर्तित हो सकता है? तो पहला प्रश्न इसका क्या है कि किसी सदिश में परिमाण व दिशा दोनों होते हैं, क्या दिक् स्थान में इसकी कोई स्थिति होती है? तो देखिए, दिक् स्थान में आवश्यक नहीं कि सदिश की स्थिति हुई हो, क्योंकि वह सदिश जो कि स्थिति सदिश होंगे केवल उनकी ही दिक् स्थान पे स्थिति होगी। आप समझते हैं स्थिति सदिश क्या होते हैं? हमने इस प्रकार से यदि कोई अक्ष खींच दी, यहाँ पर ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, तो ये इस स्थिति सदिश है, ये मान लेते हैं ए है, तो ओ से ए तक की जो एक डिस्टेंस है ये एक स्थिति सदिश है जो उसकी स्थिति को बताता है। लेकिन जरूरी नहीं कि सारे के सारे सदिशों को दिक् स्थान पर रखकर उनको स्थिति उसकी बताई जाए। तो ये पहले का आंसर हमारा ये हो गया। अगला देखिए, इसी प्रश्न में क्या कह रहा है, क्या यह समय के साथ परिवर्तित हो सकता है? क्या दिक् स्थान में भिन्न स्थानों पर दो बराबर सदिशों ए व बी का समान भौतिक प्रभाव अवश्य पड़ेगा? अपने उत्तर के समर्थन में उदाहरण दीजिए। तो सेकंड बात इसने पूछी थी, क्या यह समय के साथ परिवर्तित हो सकता है? तो देखिए बिल्कुल हो सकता है। जो सदिश होते हैं वो समय के साथ परिवर्तित हो सकते हैं, सारे के सारे नहीं हो सकते लेकिन बहुत से होते हैं। जैसे आप वेग की बात कीजिए, वेग क्या होता है? एक सदिश राशि है और वो समय के साथ परिवर्तित होता है। जब वो समय के साथ परिवर्तित होता है तभी तो त्वरण हमारा तैयार होता है ना। तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि सदिश जो है वेग के साथ परिवर्तित होते हैं। जो उसने तीसरा पार्ट कहा है कि क्या दिक् स्थान में भिन्न स्थानों पर दो बराबर सदिशों ए तथा बी का समान भौतिक प्रभाव अवश्य पड़ेगा? अपने उत्तर के समर्थन में उदाहरण दीजिए। तो ये कहते हैं ए व बी समान भौतिक प्रभाव, यानी कि दिक् स्थान पे यदि हमारे पास दो सदिश हैं जिनका आप कह सकते हैं परिमाण समान है, तो क्या उनका प्रभाव भी समान होगा? बिल्कुल आवश्यक नहीं है। तो ऐसा भी हो सकता है कि दो सदिश हों जिनके परिमाण अलग अलग हों, लेकिन अलग अलग स्थानों पर हम कह सकते हैं उनका प्रभाव अलग अलग होगा। मान लो हम बल की बात करते हैं, हम जानते हैं पृथ्वी पर जो भार बल लगता है नीचे की ओर लगता है वह जी पे डिपेंड करता है। यदि एक वस्तु को पृथ्वी पर उसका भार बल ज्ञात करें और उसी वस्तु को ले जाकर के चंद्रमा पर उसका भार बल ज्ञात करें, क्योंकि बल कैसी राशि है, सदिश राशि है, तो क्या होगा, दोनों स्थानों पर उसका जो भौतिक प्रभाव होगा बिल्कुल अलग अलग होगा। तो हम कह सकते हैं कि यदि समान परिमाण के दो सदिशों को या समान सदिशों को दो अलग अलग स्थानों पर नापें तो उनका भौतिक प्रभाव आवश्यक नहीं कि समान हो, अलग अलग हो सकता है। तो इस प्रकार से कर सकते हैं इस प्रश्न को।
अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, किसी सदिश में परिमाण व दिशा दोनों होते हैं, क्या इसका अर्थ यह है कि कोई सदिश जिसका परिमाण व दिशा है वो अवश्य सदिश होगी? देखिए, हमने आपको चैप्टर में भी समझाया था कि ठीक है, यह डेफिनेशन हम एक जनरल डेफिनेशन लेते हैं कि वे सभी राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा की आवश्यकता होती है उन्हें सदिश राशियां कहते हैं, लेकिन ये परिभाषा इतनी नहीं है। साथ में इसकी एक और लाइन जोड़नी पड़ती है कि वे सदिश नियमों का पालन कर रहे हैं। और सदिश नियम कौन से? सदिशों का जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग। यदि कोई सदिश, यदि कोई भौतिक राशि सदिश नियमों का पालन करे और उसको पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता हो, तो ऐसी राशियों को हम क्या कहते हैं? सदिश राशियां कहते हैं। अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं। हम यदि एक वैद्युत धारा की बात करें तो आपने देखा होगा परिपथ में वैद्युत धारा को दर्शाने के लिए हम तीर के निशानों का उपयोग करते हैं। तो वहां आप सोच सकते हैं कि वैद्युत धारा का परिमाण भी है, उसको तीर से हम किसी परिपथ में तीर से प्रदर्शित भी कर रहे हैं, इसका अर्थ है कि वो सदिश हो गई। लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि पहली बात तो यह होगी कि हम तीर से एक प्रकार से विद्युत धारा की दिशा प्रदर्शित नहीं कर रहे, आवेशों के प्रवाह की दिशा को प्रदर्शित कर रहे हैं। और दूसरा इससे भी बड़ी समस्या क्या है कि विद्युत धारा सदिश नियमों का पालन नहीं करती है। जब पालन नहीं करिएगी तो हम कह सकते हैं कि वो सदिश राशि नहीं है। इसी प्रश्न में आगे क्या कर रहा है कि किसी वस्तु के घूर्णन की व्याख्या घूर्णन अक्ष की दिशा और अक्ष के परितः घूर्णन कोण द्वारा की जा सकती है। क्या इसका यह अर्थ है कि कोई भी घूर्णन एक सदिश है? देखिए, घूर्णन जो है वो एक सदिश राशि नहीं है, आप इस बात को ध्यान रखिए। हाँ, यदि सूक्ष्म घूर्णन हो रहा है तो सूक्ष्म घूर्णन सदिश राशि है, लेकिन घूर्णन अपने आप में सदिश राशि नहीं है। ध्यान रखना है आपने, सूक्ष्म घूर्णन सदिश है, लेकिन ऐसा नहीं कि सारे के सारे जो घूर्णन होंगे वो सब सदिश कहलाएंगे, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 28, क्या आप निम्नलिखित के साथ कोई सदिश संबद्ध कर सकते हैं? पहला है एक किसी लूप में मोड़ी गई तार की लंबाई। यदि हमारे पास कोई एक लूप हम बना दें इस तरीके से, ये हमने एक लूप बना दिया कोई तार को घुमा करके, तो क्या इसके साथ कोई सदिश जोड़ा जा सकता है? नहीं जोड़ा जा सकता, क्योंकि ये तो सीधे क्या है, लंबाई है, तो इसके साथ सदिश को नहीं जोड़ सकते। बी पार्ट में क्या कह रहा है, किसी समतल क्षेत्र, अब हमने कोई एक क्षेत्र ले लिया, मान लेते हैं ये इस तरीके से मैंने एक क्षेत्र बनाया, क्या इसके साथ सदिश को जोड़ा जा सकता है? बिल्कुल जोड़ा जा सकता है। उसे हम क्या, कौन सा सदिश कहते हैं? क्षेत्रफल सदिश कहते हैं। और इस सदिश की दिशा क्या होती है? इस पृष्ठ के लंबवत बाहर की तरफ, क्योंकि सदिश है तो उसकी दिशा भी होगी, तो इसकी दिशा क्या होगी? पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर होगी, यानी कि इसके साथ एक सदिश को जोड़ सकते हैं, एसोसिएट कर सकते हैं। सी पार्ट में है किसी गोले के साथ व्याख्या कीजिए। गोला, यदि हम गोला लें, गोला कैसा होता है? आपको हमने पहले ही बताया, एक वृत्त में और गोले में अंतर होता है। वृत्त का तो अर्थ होता है आप एक तार को लीजिए और उसे घुमा करके बिल्कुल एक सर्कल बना दीजिए, तो वो तो क्या हो गया, वृत्त हो गया। और गोला क्या हो गया, जैसे आपकी बॉल होती है, फुटबॉल होती है या क्रिकेट की बॉल होती है, ये क्या होते हैं, गोले होते हैं। तो एक टू डी में होती है, उसमें दो डायमेंशन होती है, यानी कि उसका केवल आप क्षेत्रफल एक प्रकार से निकाल सकते हैं, परिधि निकाल सकते हैं वृत्त की, लेकिन गोले का आप आयतन भी निकाल सकते हैं, इसलिए थ्री डी फॉर्म है। तो गोले का यदि आप आयतन के संदर्भ में समझें तो हम कह सकते हैं इसके साथ कोई सदिश नहीं जोड़ सकते गोले के आयतन के साथ। लेकिन गोले का क्योंकि ऊपर का पृष्ठ भी है, तो यदि आप पृष्ठ के संदर्भ में सोचेंगे तो गोले के साथ हम एक सदिश को जोड़ सकते हैं और उसकी दिशा क्या होगी, पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर। हमने इस प्रकार से एक गोला बना लिया, तो इसके सदिश क्या हो गए, यहां पर हमने कोई भी एक पृष्ठ ले लिया, तो इस यहां से लंबवत बाहर की ओर जो होगा वह क्षेत्रफल की दिशा होगी। तो आयतन अदिश और क्षेत्रफल सदिश होगा। तो इस प्रकार से समझ सकते हैं इस प्रश्न को। अब हम अगला प्रश्न देखें, क्वेश्चन नंबर 29 है। इसके अनुसार किसी गोली, कोई गोली 36 से 30 डिग्री के कोण पर दागी गई और वह धरातल पर 3 किलोमीटर दूर गिरती है। इसके प्रक्षेप के कोण का समायोजन करके क्या 5 किलोमीटर की दूरी स्थित किसी लक्ष्य का भेद किया जा सकता है? गोली की नालमुख चाल को नियत तथा वायु के प्रतिरोध को नगण्य मानिए। तो देखिए क्या क्या चीज हमें दिया है। क्वेश्चन नंबर है ये 29, क्वेश्चन नंबर है 4.29। हमें कोण कितना दे दिया, कोण दे दिया 30 डिग्री का। परास कितनी दे दी आर, हमें दे दी 3 किलोमीटर। और अब वो क्या कह रहा है कि क्या यह संभव है कि प्रक्षेप का इस्तेमाल करके हम क्या करें, आर का मान कितना कर दें, आर डैश का मान 5 किलोमीटर किया जा सकता है, ये, ये हमसे पूछ रहा है। तो किस प्रकार से करेंगे, हमने इस चैप्टर में पढ़ा था कि जो प्रक्षेप की परास का जो सूत्र होता है वो होता है r is equal to U square sine two theta upon g. ये क्या होता है, प्रक्षेप की परास का सूत्र होता है हमारे पास, जहां u प्रारंभिक वेग होता है, थीटा जिस कोण से प्रक्षेपित कर रहे हैं उसका मान होता है, g गुरुत्वीय त्वरण होता है, r क्या होता है, परास होती है, कितनी अधिक दूर जाकर के वस्तु गिरेगी उसे परास कहते हैं। तो हमें हमारे पास केवल थीटा की वैल्यू है और आर की वैल्यू पहली कंडीशन के लिए दी हुई है और सेकंड कंडीशन के लिए हमको ज्ञात करना है। तो पहले पहली कंडीशंस की वैल्यू यहां पर रख करके मान निकालते हैं। यदि आर 3 किलोमीटर है तो इसको मीटर में लिखेंगे तो ये हो जाएगा 3000 मीटर। तो वैल्यू रखें, ये होगी 3000 मीटर बराबर you square को हम मान हमें दिया नहीं है और जी को भी अभी हम ऐसे लिख रहे हैं, साथ में हो गया साइन थीटा का मान कितना है 30 डिग्री, तो 2 गुणा तीस, तो u square upon g मल्टीप्लाई, ये हो गया साइन साठ, साइन साठ का मान आप जानते हैं अंडर रूट तीन बटे दो। तो यहाँ से यू स्क्वायर अपॉन जी की वैल्यू हम निकालें क्योंकि ये किसके बराबर है, तीन हजार के बराबर। तो यू स्क्वायर अपॉन जी क्या हो जाएगी, दो के ऊपर गुणा अंडर रूट तीन की नीचे, तो ये हो जाएगा दो गुणा तीन हजार बटे अंडर रूट तीन। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं यू स्क्वायर अपॉन जी की वैल्यू आ गई छह हजार बटे अंडर रूट तीन, ये आ गया छह हजार बटे अंडर रूट तीन। तो ये हमारे पास यू स्क्वायर अपॉन जी का मान हमने निकाल दिया। अब क्या कह रहा है कि हमको परास अब चाहिए पांच किलोमीटर, क्या ये संभव है? आप जानते हैं कि प्रक्षेप गति में हमने कंडीशन निकाली थी, यदि महत्तम ऊंचाई तक वस्तु को फेंकना है तो कोण कितना होना चाहिए, नब्बे डिग्री, और यदि अधिकतम परास आपको चाहिए तो कोण कितना होना चाहिए, पैंतालीस डिग्री। तो लिखते हैं अधिकतम परास के लिए, अधिकतम परास के लिए थीटा बराबर कितना होना चाहिए, पैंतालीस। तो आर किससे हम चेंज कर देंगे, आर मैक्सिमम से। तो फार्मूला यही रहेगा हमारा। अब की बार आ जाएगा आर मैक्सिमम बराबर u square sine two multiply, अब की बार थीटा का मान कितना होगा, पैंतालीस। जब थीटा पैंतालीस होगा तभी तो आर मैक्सिमम होगा। तो क्या लिख लेंगे, पैंतालीस डिग्री बटे जी, जी का मान नौ दशमलव नौ दशमलव आठ। बल्कि जी का मान हमने लिखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि यू स्क्वायर अपन जी का तो मान हमने यहाँ पर अलग से निकाल ही रखा है, तो सीधे हमने जी का जी रख दिया। तो आर मैक्सिमम बराबर यू स्क्वायर अपन जी कितना है, छह हजार बटे अंडर रूट तीन मल्टीप्लाई, ये हो गया साइन नाइन्टी, दो गुणा पैंतालीस यानी कि नब्बे, और साइन नब्बे का मान कितना होता है एक, तो ये आ गया छह हजार बटे अंडर रूट तीन, तो ये हो गया सिक्स थाउजेंड बटे अंडर रूट तीन। हर से अंडर रूट हटाएं तो अंडर रूट तीन की नीचे गुणा अंडर रूट तीन की ऊपर गुणा, तो ये आ गया छह हजार अंडर रूट तीन बटे तीन, तीन से काट देंगे तो कितना आ जाएगा दो हजार, तो ये आ गया दो हजार गुणा अंडर रूट तीन। अंडर रूट तीन की वैल्यू रख करके जब कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आती है three four six four metre के बराबर, और three four six four metre का अर्थ हो गया ये तीन किलोमीटर चार सौ चौंसठ मीटर के बराबर हो गई। तो यह जो आर की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो इतनी हो सकती है इसी यू वेग से फेंकने पर, जो कि पांच किलोमीटर के बराबर नहीं आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि हम इस स्थिति में जो परास है वो पांच किलोमीटर प्राप्त नहीं कर सकते। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि इस प्रकार से है। इसके अनुसार कोई लड़ाकू जहाज एक दशमलव पांच किलोमीटर की ऊंचाई पर सात सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से क्षैतिज दिशा में उड़ रहा है। किसी वायुयान बेदी तोप के ठीक ऊपर से गुजरता है। ऊर्ध्वाधर से तोप की नाल का क्या कोण हो जिससे छह सौ मीटर प्रति सेकंड की चाल से दागा गया गोला वायुयान पर वार कर सके। वायुयान के चालक को किस न्यूनतम ऊंचाई पर जहाज को उड़ाना चाहिए जिससे गोला लगने से बच सके, और जी की वैल्यू दी है दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो क्या क्या दे दिया हमारे को, लड़ाकू जहाज की ऊंचाई दे दी, तो ऊंचाई हमें दे दी। ये क्वेश्चन नंबर है हमारा थर्टी, क्वेश्चन नंबर है फोर पॉइंट थ्री ज़ीरो। ऊंचाई हमारे को दे दी लड़ाकू यान की, यह है एक दशमलव पाँच किलोमीटर। कितने वेग से चल रहा है उसका जो वेग दे दिया या चाल दे दी वो दे दी 720 किलोमीटर पर घंटा। साथ ही हमें जो नीचे से तोप है, तोप के गोले की चाल, गोले की चाल, और यह भी हमारे को कितनी दी है, आप देख रहे हैं प्रश्न में, यह है 600 मीटर प्रति सेकंड, 600 मीटर पर सेकंड यह हमें दे दिया है। अब हमें पहला तो ये निकालना है कि थीटा किस कोण से ये इसको फेंके कि यह टकरा जाए। तो डायग्राम बनाते हैं फिर क्लियर होता है हमारे को। तो डायग्राम देखिए, यह हमने कहा कि ये हम इस प्रकार से बनाते हैं इसको। मान लेते हैं कि यहां से कोई एक वायुयान जा रहा था, ठीक इस स्थान पर था ये वायुयान, और यहां से हमने जब तोप का गोले से तोप छोड़ा तो वो किस तरीके से जाएगा, उसकी प्रक्षेप गति इस प्रकार से होगी। तो हम जानते हैं प्रक्षेप गति में दो प्रकार की गतियां होती हैं, एक ऊर्ध्वाधर गति और एक क्षैतिज गति। तो ये इतनी देर में, जितनी देर में ये यहां से लेके यहां तक पहुंचेगा, उतनी देर में इस तोप के गोले को भी यहां से लेके यहां तक की इतनी क्षैतिज दूरी तय करनी चाहिए। तो दोनों समान समय पर दोनों को समान दूरियां तय करनी पड़ेगी। इसकी चाल 720 किलोमीटर प्रति घंटा क्षैतिज में है, जबकि गोले का जो चाल है, जो फेंक रहे हैं जिस चाल से गोला वेग से, उसका मान कितना है 600 मीटर प्रति सेकंड। तो दोनों को इतनी डिस्टेंस बराबर दूरियां तय करनी पड़ेगी। एक बात हमें ये समझ में आती है। तो हमको क्या ज्ञात करना है, ऊर्ध्वाधर से ये वाला कोण ज्ञात करना है, ये वाला कोण क्या है थीटा, इसे ज्ञात करना है। आपको ध्यान हो जब हमने प्रक्षेप गति कराई थी तो प्रक्षेप गति में जब हम कोण लेते थे तो हम ऊर्ध्वाधर से कोण नहीं लेते थे, हम क्या लेते थे, क्षैतिज से कोण लेते थे। तो क्योंकि यहाँ ऊर्ध्वाधर से कोण है तो हम ये क्षैतिज वाले कोण में इसको परिवर्तित करें तो ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। तो अब हम हमारे पास जितने सूत्र हैं उनको वैसे के वैसे यूज करेंगे, बस थीटा की जगह हम 90 माइनस थीटा यूज करेंगे। बस यहां पर आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले वेग को ये मीटर प्रति सेकंड में, इसको भी मीटर प्रति सेकंड में बदल लें तो ये हो जाएगा 720 गुणा पाँच बटे अट्ठारह। तो पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करके ये मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगा, ये 40 बार कट जाएगा तो पाँच चौके बीस, यानी कि ये क्या आ गया 200 मीटर पर सेकंड ये आ गया। तो अब हम इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके क्षैतिज घटक ज्ञात करेंगे कि इसका क्षैतिज घटक कितना होगा, क्योंकि क्षैतिज दूरी तय करने के लिए क्षैतिज घटक आवश्यक है। तो हम लिखेंगे तोप के गोले का, गोले के वेग का लिख लेते हैं, के वेग का क्षैतिज घटक। और यह हमारा किसके बराबर होता है आपको ध्यान हो तो जो क्षैतिज घटक होता था वो होता था u into cos theta. लेकिन हमने क्या कहा, यहां पर थीटा की जगह आपको कितना लेना है, 90 माइनस थीटा। तो इसको हटा करके क्या लिख लेंगे, 90 माइनस थीटा। और कॉस 90 माइनस थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा क्या, तो क्षैतिज घटक क्या हो गया, u sine theta. इसी प्रकार ऊर्ध्वाधर घटक कर दें, ऊर्ध्वाधर घटक, तो ऊर्ध्वाधर घटक क्या हो जाएगा, u sine 90 minus theta हो जाएगा, और 90 माइनस थीटा यानी कि कॉस थीटा, तो u cos theta. तो अब ये समझ लीजिए एक प्रकार से बदल गया। अब ये हमने क्यों निकाले, ये इसलिए निकालने हैं क्योंकि हमें यहां से लेकर के यहां तक की दूरी निकालनी है। जितनी देर में ये जहाज यहां से लेकर यहां तक पहुंचेगा, इसके द्वारा चली गई दूरी तो इस प्रक्षेप की क्षैतिज दूरी के बराबर होनी चाहिए। तो लिखते हैं, अतः यदि टी सेकंड में टी समय पश्चात पश्चात गोला जहाज से टकराए, जहाज से टकराए तो तो चली गई दूरी, इनके द्वारा चली गई दूरी, तो मैं लिखता हूं जहाज द्वारा चली गई दूरी, चली गई दूरी, अच्छे से लिख लेंगे इसको, चली गई दूरी बराबर होगी गोले द्वारा, गोले द्वारा तय क्षैतिज, क्षैतिज दूरी। तो देखिए जहाज द्वारा चली गई दूरी क्या होती है, दूरी चाल बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर चाल गुणा समय। तो चाल कितनी है इसकी, गोले की चाल कितनी होगी 200, तो ये आ जाएगा 200। और समय कितना है, टी समय बराबर गोले द्वारा तय की गई क्षैतिज दूरी कितनी हो जाएगी, वो भी क्या होगी, चाल गुणा समय। तो क्षैतिज चाल कितनी हो जाएगी, you sine theta, तो you sine theta multiply समय वही हमारा आ जाएगा, क्या आ जाएगा, टी। तो देखिए टी से तो टी कट गया, तो हमारा क्या आ जाएगा, you sine theta बराबर किसके बराबर आ गया, 200 के बराबर। तो साइन थीटा बराबर 200 बटे यू, और प्रारंभिक वेग यू हमको कितना दिया है, 600, तो इसको लिख लेंगे 200 बटे 600 कटेगा यानी कि एक बटा तीन। तो साइन थीटा का मान आ गया एक बटा तीन। एक तो आपने ये ध्यान रखना है एक बटा तीन, तो एक तो हमें ये आ गया। और ये एक बटा तीन जो होता है वह होता है हमारा, एक तो आप इसे ध्यान रखेंगे, दूसरा होता है साइन थीटा का मान, जो एक बटा तीन होता है वो होता है साइन 19.5 डिग्री पे। तो इसका अर्थ हो गया थीटा का मान कितना आ गया? 19.5 डिग्री। तो इस कोण पर जो उसने कहा था प्रक्षेप का कोण कितना होगा, यहां पर हमें कोण पूछा था, वो हमने कहा 19.5 डिग्री पे होगा। अब इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट आता है। ये ये कहते हैं कि जहाज चालकों को कितनी ऊंचाई पर उड़ाना चाहिए जहाज, जिससे वह तोप के से जो गोला निकल रहा है उसके टकराने से बच जाए। तो महत्तम ऊंचाई निकालनी पड़ेगी, हमें प्रक्षेप की महत्तम ऊंचाई ज्ञात करेंगे कि गोला अधिक से अधिक कितनी ऊंचाई तक जा सकता है इस कोण पर प्रक्षेपित करने पर। तो उससे अधिक ऊंचाई पर यदि जहाज उड़ रहा होगा तो गोला नहीं टकराएगा, साधारण सी बात है। तो लिखते हैं चूंकि प्रक्षेप की महत्तम ऊंचाई ऊंचाई बराबर होता है U square sine square theta upon two g, इसके बराबर होता है। अब देखिए U square sine square theta है, तो थीटा की जगह हमने कहा था क्या लेना है, ध्यान रखना है आपको 90 माइनस थीटा, और साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के बराबर होता है। तो इसी को हम लिख लेंगे U square cos square theta upon two g. तो क्योंकि महत्तम ऊंचाई ले रहे हैं, एच मैक्सिमम का मान ले, ले रहे हैं, तो इसका अर्थ है अब थीटा का मान क्या लेंगे हम, यहां पर 90 तो ले नहीं सकते क्योंकि 90 में फेंकेंगे तो ये तो सीधे ऊपर जाएगा ना, उसको ऐसे में भी जाना है। तो थीटा का मान कितना लेंगे, इतना ही लेंगे 19.5। तो क्या आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा U square multiply cos 19.5 इसका स्क्वायर अपॉन कितना आ गया, टू जी आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो you square का मान, यू किसका है, प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग कितना हमको दिया 600, तो क्या आ जाएगा एच मैक्सिमम बराबर 600 का square U square cos 19.5 का मान निकालना है हमारे को, तो कैसे निकालेंगे, देखिए हमें साइन 19.5 का मान, साइन 19.5 का मान वन अपॉन थ्री पता है, तो कॉस 19.5 का मान हम ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, हम जानते हैं चूंकि sine square theta plus cos square theta बराबर किसके होता है, वन के, तो हमें तो किसका मान चाहिए, कॉस का मान चाहिए साइन के पदों में, तो लिखेंगे कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta. तो one minus sine square theta यानी कि साइन की वैल्यू कितनी दी है, यहां पर पहले ऐसे ही लिख लेते हैं, चलिए साइन स्क्वायर थीटा, तो कॉस थीटा बराबर इतना आ जाएगा, इतना आ गया। तो बस ये वैल्यूज आप चाहें तो लिख दीजिए और आपको वैल्यू पता चल जाएगी, या फिर यहाँ पर मान लिखना चाहें तो 19.5, अब मैंने थीटा की जगह कितना लिख लिया, इस थीटा की जगह 19.5, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा अंडर रूट वन माइनस साइन उन्नीस दशमलव पाँच का स्क्वायर, तो क्या आ गया वन माइनस उन्नीस दशमलव पाँच का मान कितना है, यहाँ पर था साइन थीटा उन्नीस दशमलव पाँच का मान एक बटा तीन, तो यह क्या आ जाएगा एक बटा तीन का स्क्वायर।
तो यानी कि क्या आ गया एक बटा नौ, यह आ गया one minus one upon nine. तो घटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा अंडर रूट नौ एकम नौ, नौ में से एक गया आठ, यानी कि आठ बटे नौ आ गया। तो आठ बटे नौ कॉस 19.5 का मान है, तो कॉस स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, सीधे आठ बटे नौ के बराबर हो जाएगा। तो वैल्यूज रखते हैं, you square का मान हमने ये रख दिया, कॉस 19.5 का मान कितना हो गया अंडर रूट आठ बटे नौ, और चूंकि कॉस स्क्वायर 19.5 है तो हमने यहाँ पर भी लिख लिया अब अपॉन टू जी, तो टू जी का मान कितना आ गया दो गुणा जी का मान इन्होंने दिया है दस, तो सॉल्व करते हैं, यह आ गया छः सौ गुणा छः सौ गुणा आठ, दो गुणा दस गुणा नौ, तो काटें इसको तो किससे कट जाएगा, तीन से काटें तो दो सौ बार, तीन तिया नौ, फिर तीन से इसे काटें तो फिर दो सौ बार ये कट गया, फिर दो से इसको काट दें तो ये कितने बार कट गया सौ बार, और जीरो से इसको काट दें तो ये जीरो बार, तो नीचे का तो पूरा कट गया, ऊपर आ गया दो सौ गुणा दस गुणा आठ, तो आठ दूनी सोलह जीरो जीरो जीरो, तो सोलह हजार क्या आ गया मीटर। तो सोलह हजार मीटर का मतलब कितना हो गया सोलह किलोमीटर। तो एच की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो सोलह किलोमीटर यदि होगी, यानी कि जहाज का जो पायलट होगा यदि उसे क्षितिज से सोलह सौ किलोमीटर ऊंचाई पर उड़ाएगा तो क्या होगा, उससे अधिक ऊंचाई पर उड़ाएगा तो तोप का गोला जहाज से नहीं टकराएगा, क्योंकि गोला अधिकतम सोलह किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पहुंच सकता है, उससे ऊपर नहीं जा सकता। तो हम लिखेंगे यहां पर सोलह किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर पायलट को जहाज को उड़ाना चाहिएगा, उड़ाना पड़ेगा, जिससे वो गोले से न टकराए। तो इस प्रकार से कर सकते हैं इसे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से है, इसके अनुसार एक साइकिल सवार 27 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल चला रहा है। जैसे सड़क पर वह 80 मीटर त्रिज्या के वृत्तीय मोड़ पर मुड़ता है वह ब्रेक लगाता है और अपनी चाल को 0.5 मीटर पर सेकंड की एक समान दर से कम कर लेता है। वृत्तीय मोड़ पर साइकिल सवार के नेट त्वरण का परिमाण और उसकी दिशा ज्ञात कीजिए। तो त्वरण का परिमाण और दिशा ज्ञात करने क्या क्या चीजें हमें दी है, साइकिल सवार की चाल दे दी 27 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि हमें यू बराबर दे दिया 27 किलोमीटर प्रति घंटा, पहली बात। दूसरा उसने दिया है कि वह त्रिज्या कितनी है, त्रिज्या बराबर दे दी 80 मीटर, और एक समान चाल से दर से क्या कम कर रहा है जीरो दशमलव पांच, जीरो दशमलव पांच मीटर पर सेकंड, जो रेखीय त्वरण हो रहा है, रेखीय त्वरण हम कहेंगे, क्योंकि वो एक समान दर से अपनी चाल को घटा रहा है, इसका मतलब त्वरण उत्पन्न कर रहा है। एक सेकंड में जितना वेग में परिवर्तन होगा वही तो त्वरण होगा, तो इसका मतलब ये उन्होंने क्या दी थी त्वरण। तो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें निकालना है परिणामी त्वरण और इसी त्वरण की क्या निकालनी है, दिशा को ज्ञात करना है। तो हल्का सा डायग्राम इसका बना लेते हैं तो समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं ये एक मोड़ है, इस मोड़ पर जब साइकिल सवार यहां पर पहुंचा तो मान लेते हैं यह साइकिल सवार है। अब साइकिल सवार जब यहां पर पहुंचेगा तो क्योंकि वृत्ताकार पथ पर गति करेगा तो इस पर एक बल तो लगेगा अंदर की तरफ, और बल लगेगा तो निश्चित रूप से उसी दिशा में त्वरण कार्य करेगा। तो यह जो त्वरण होगा यह होता है अभिकेंद्र त्वरण, जिसे हम एसी से प्रदर्शित करेंगे। और दूसरा, क्योंकि वो जिस रेखा पर गति कर रहा है वहीं पर वो क्या कर रहा है, अपना वेग घटा रहा है, जिसे हम रेखीय त्वरण कह रहे हैं। और रेखीय त्वरण का मान कितना है, रेखीय त्वरण इतना है। मान लेते हैं इस रेखीय त्वरण को ए लीनियर ए एल से रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं, ये इस दिशा में इसने त्वरण घटाया तो ये हमारा क्या हो गया, ए एल लीनियर रेखीय त्वरण हमारा ये हो गया। तो अब वो कह रहा है इन दोनों के बीच जो त्वरण का परिमाण आएगा, क्योंकि त्वरण कैसी राशि है, सदिश राशि है, तो इनका निश्चित रूप से एक परिमाण होगा, उस परिमाण को और दिशा को हमें ज्ञात करना है। तो शुरू करते हैं प्रश्न, किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो वेग है हमारा, इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं। तो कैसे बदलेंगे, हम जान रहे हैं u बराबर है 27 किलोमीटर प्रति घंटा, इसे पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करना है हमें, मल्टीप्लाई पाँच बटे अट्ठारह, तो ये मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा। नौ दूनी अट्ठारह, नौ तीन सत्ताईस, तीन पचे पंद्रह बटे दो मीटर पर सेकंड। तो ये वेग का मान तो हमें पता चल गया। अब क्योंकि हमें रेखीय त्वरण तो पता है हमें ए एल, हमें जो अभिकेंद्र त्वरण है इसका मान ज्ञात करना है। तो लिखते हैं चूंकि अभिकेंद्र त्वरण, अभिकेंद्र त्वरण जिसे मैं किससे प्रदर्शित कर रहा हूं, ए सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन, तो ये हमारा किसके बराबर आ जाएगा, यह हमारा आ जाएगा, सूत्र हमारा होता है वी स्क्वायर अपॉन आर के बराबर। तो v की वैल्यू ये u v एक ही चीज है, यू स्क्वायर अपॉन आर लिख लीजिए आपका, हमने u लिखा है तो यू स्क्वायर अपॉन आर लिख लीजिए। U की वैल्यू कितनी, पंद्रह बटे दो, तो ये हो गया पंद्रह बटे दो का स्क्वायर और अपॉन आर, आर का मान कितना दिया है हमें, अस्सी मीटर, तो लिख दिया अस्सी मीटर। तो ये हो गया पंद्रह पंद्रह टू टू फाइव बटे दो गुणा अस्सी, तो नहीं दो नहीं, ये दो का भी वर्ग है तो क्या आ जाएगा चार, चार गुणा अस्सी। तो इसका अर्थ है जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा मान निकल के कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा त्वरण ए कौन सा, सी, अभिकेंद्र त्वरण, इसका मान आएगा जीरो दशमलव सात जीरो मीटर पर सेकंड स्क्वायर। यह हमारे पास ज्ञात हो गया। अब देखिए इस त्वरण का मान भी पता चल गया, इसका भी मान पता चल गया, इनका परिणामी क्या होगा। तो परिणामी निकालने के लिए हमने कहा था इसके बीच से यदि एक रेखा खींची दी जाए इस प्रकार से, तो यही जो रेखा होगी इसके रिजल्टेंट यानी कि परिणामी को प्रदर्शित करती है। तो परिणामी को जो प्रदर्शित करेगी आर परिणामी, तो ए आर बराबर हमने कहा किसके, ए के लिए, ए बराबर हो जाएगा अंडर रूट एक घटक ये वाला एक घटक ये वाला, तो यानी कि A C square plus A L square बराबर अंडर रूट ए सी का मान कितना आया जीरो दशमलव सात जीरो का स्क्वायर प्लस ए एल का मान कितना आया, ये हमें दिया है जीरो दशमलव पाँच, तो जीरो दशमलव पाँच जीरो का स्क्वायर। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा कुल मिलाकर के जो मान निकल के आता है वह निकल के आएगा जीरो दशमलव आठ छः मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आप सॉल्व कीजिएगा मान इतना आ जाएगा। तो परिमाण तो हमने निकाल दिया, एक चीज तो निकाल दी परिणामी त्वरण का परिमाण। अब इसकी दिशा ज्ञात करनी है। मान लेते हैं यह इसके साथ जो कोण अंतरित कर रहा है ये वाला देखिए त्वरण की दिशा के साथ, मान लेते हैं वह थीटा कोण है। तो यदि थीटा कोण है तो इसके समांतर यदि मैं यहां एक रेखा खींच दूं तो यह वाला घटक कौन सा है, ये एसी का घटक है। तो ये एक समकोण त्रिभुज बन गया ना, यहां पर ये समकोण हो गया, तो ये समकोण त्रिभुज हो गया, तो कोण थीटा है, इसके सामने की भुजा ये एसी क्या होगी, लंब। तो हम लिखेंगे टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, और आधार क्या हो गया ए एल। ए सी का मान कितना है जीरो दशमलव सात जीरो, ए एल का मान कितना है जीरो दशमलव पाँच जीरो, ये हमने यहां पर लिखा है जीरो दशमलव पाँच जीरो ये वाला। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा टेन थीटा बराबर आएगा एक दशमलव चार के बराबर। कैसे आएगा, दशमलव से दशमलव हटा दीजिए, जीरो से जीरो कट गया, पाँच से भाग दीजिए, पाँच एकम पाँच, दशमलव लगाया दो बज गया, पाँच चौको बीस, टेन थीटा का मान ये आ गया। जब टेन थीटा ये है तो जब आप टेबल से देखेंगे यानी कि हम लिखा लिख सकते हैं थीटा बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स वन पॉइंट फोर, और जब टेबल से इसका मान देखते हैं तो मान आता है fifty four degree and twenty eight minute. तो जो थीटा होगा वह रेखीय त्वरण से इतने डिग्री के कोण पर होगा और उस परिणामी त्वरण का मान जीरो दशमलव आठ छह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा। तो इस प्रकार से इन प्रश्नों को हम हल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से है, इसके अनुसार सिद्ध कीजिए कि किसी प्रक्षेप के एक्स अक्ष तथा उसके वेग के बीच के कोण को समय के फलन के रूप में निम्न प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। T बराबर tan inverse v zero y minus g t बटे we zero x. तो क्या बता sir, t is equal to tan inverse v zero y minus g t बटे we zero x, इसके रूप में व्यक्त कर सकते हैं। सेकंड क्या कह रहा है ये कि सिद्ध कीजिए कि मूल बिंदु से फेंचे गए प्रक्षेप कोण का मान tan inverse four H M बटे आर होगा। यहां प्रयुक्त संकेत प्रतीकों के अर्थ सामान्य हैं। तो प्रक्षेप कोण यानी कि थीटा का मान बराबर हो गया टेन इनवर्स, क्या दे दिया एच एम बटे हमारे को दे दिया आर। ये दो चीजें हमारे को क्या करनी है, प्रूफ करनी है प्रक्षेप गति के संदर्भ में। तो कैसे करेंगे, देखिए काफी आसान है यदि आपको प्रक्षेप गति अच्छे से समझ में आती है। ये हम आपको बता रहे हैं, इस प्रकार से हम प्रक्षेप गति का यहां पर एग्जाम्पल ले रहे हैं। मान लेते हैं कण को हमने क्षैतिज से ये थीटा डिग्री का कोण बना करके फेंक दिया। जब थीटा डिग्री का कोण बनाते हैं तो आप जानते हैं, यदि इस बिंदु की बात करूं मैं तो यहां पर हम एक ऐसे एक ऊर्ध्वाधर अक्ष खींच लेते हैं, तो ये जो घटक बनता है ये ऊर्ध्वाधर घटक होता है। यदि इसको हम यू वेग से फेंक रहे हैं या वी वेग से फेंक रहे हैं, मान लेते हैं वेग कितना है वी, तो इस वाले घटक को नाम दे देते हैं वी वाई। और यदि ये मूल बिंदु है जीरो जीरो, तो यहां से फेंके गए ऊर्ध्वाधर घटक का नाम वी जीरो वाई ले रहे हैं। ठीक, यहां से हम क्या डालते थे, लंब डालते थे, और इस पर जो घटक होता था ये हमारा क्षैतिज घटक होता था, और इसे हम वी जीरो एक्स से निरूपित करते थे। वहां पर हम you x तथा यू वाई से रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन यहां पर जैसा कि इसने शो करा हुआ है वैसे हम इनको इस रूप में ले रहे हैं, बाकी सब प्रक्षेप गति वाली बात है। तो ये हमने इस प्रकार से इसको ज्ञात कर लिया। तो अब इसके क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटकों के यदि मान लिखें तो क्या होंगे, तो लिखते हैं क्षैतिज घटक, क्षैतिज घटक बराबर क्या होगा, ये वाला वी जीरो एक्स के बराबर होगा, और ऊर्ध्वाधर घटक, ऊर्ध्वाधर घटक बराबर वी जीरो वाई के बराबर होगा। ये हमें बात पता चल गई। अब मैं इस पी बिंदु के बारे में बात कर रहा हूं, मान लेते हैं ये बिंदु मेरा क्या है, पी। इस पी बिंदु पर जब ये कण पहुंचा, ये पिंड पहुंचा, तो इसका जो हम कह सकते हैं जो ऊर्ध्वाधर घटक रहा होगा वेग का, वह परिवर्तित होगा, क्योंकि पूरी प्रक्रिया के दौरान क्षैतिज वेग का घटक परिवर्तित नहीं होता। हमने आपको वहां प्रक्षेप गति में अच्छे से समझाया था। लेकिन ऊर्ध्वाधर घटक इसलिए परिवर्तित हो रहा है क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण नीचे की ओर कार्य कर रहा है। तो इस बिंदु पर जो नया घटक आया P पर, उसे लिख सकते हैं V, हम लिख सकते हैं जीरो वाई डैश से निरूपित कर रहे हैं इसका वेग। तो P बिंदु पर यदि वेग इतना है तो इस वेग के मान को ज्ञात करेंगे, तो लिखेंगे माना P पर ऊर्ध्वाधर घटक के वेग का मान v zero Y dash है, अतः। तो अब देखिए यह क्या हो गया, अंतिम वेग। यहां पर यह वाला घटक क्या था, प्रारंभिक वेग, समय कितना है t, तो उसी को लेंगे अतः। तो गति के प्रथम समीकरण से सूत्र हमारा गति का प्रथम समीकरण क्या होता है, v बराबर u माइनस जी टी। तो v की जगह क्या आ जाएगा, v जीरो वाई डैश। इस p बिंदु पर वेग v, u ऊर्ध्वाधर घटक का इस बिंदु पर कितना मान था, v zero y minus g की जगह जी और टी, टी क्या है हमारा समय। तो हमारा आ गया v डैश जीरो वाई बराबर v zero y minus g t के बराबर आ गया। अब देखिए इसने क्या कहा है, हमें टेन इनवर्स टी की वैल्यू निकालनी है, यानी कि टेन थीटा तो है लेकिन समय के फलन के रूप में। तो किस प्रकार से करेंगे, इस वाले से देखें तो हम यहां से लिख सकते हैं टेन इनवर्स नहीं, इनवर्स नहीं, टेन थीटा टी बराबर। अब देखिए ये क्या है, एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में ये वाला क्या है, लंब, ये वाला नीचे क्या है, आधार। तो P बिंदु पर लंब क्या है, v डैश जीरो वाई, तो लिखेंगे v डैश जीरो वाई बटे लंब बटे आधार कितना है, v zero x, क्योंकि क्षैतिज घटक तो बदलेगा नहीं, तो क्या लिखेंगे v zero x. तो अब वैल्यूज रख लेंगे, हमारी वैल्यूज क्या है, v zero y की वैल्यू कितनी है, v डैश जीरो वाई की वैल्यू है v zero y minus g t, तो लिखेंगे v zero y minus g t बटे v zero x, ये किसके बराबर है, टेन थीटा टी के बराबर है। तो थीटा टी जैसे कि इन्होंने यहाँ पर कहा है, या टी आप ले लीजिए, सीधे टी ही ले लेते हैं, टी बराबर ये हो जाएगा टेन इनवर्स और क्या आएगा v zero y minus g t बटे v zero x, इसके बराबर आ जाएगा। यानी कि कोण जो है वो समय के फलन के रूप में इन्होंने टी से रिप्रेजेंट करा हुआ है इसे, तो इसको इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं। सेकंड बात ये क्या कह रहे हैं कि हमारे को ये भी प्रूफ करना है थीटा बराबर है tan inverse H M upon R. क्या है मेन बात, एच एम। एच एम का मतलब होता है महत्तम ऊंचाई, और आस क्या हो गया, परास हो गया। तो इन दोनों चीजों को निकालते हैं, तो हम इसी वाली इक्वेशंस में एच एम की यदि वैल्यू निकालें, महत्तम ऊंचाई का सूत्र होता है u square sine square theta upon two g के बराबर होता है, ये होता है हमारे पास। और दूसरा जो परास का वैल्यू होती है हमारी, यानी कि आर बराबर ये होता है u square sine two theta upon g के बराबर होती है। अब इन दोनों फार्मूलों को हमको यहां पर क्या करना है, यूज करना है। तो इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं, इसको लिखते हैं u square multiply two sine theta into cos theta बटे कितना आ गया, जी। तो ये मान लेते हैं ये होगी समीकरण एक, ये वाली होगी समीकरण दो। तो हम क्या कर रहे हैं, समीकरण एक में समीकरण दो का भाग दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ एच एम बटे आर है, इसलिए। तो निकालते हैं मान, तो क्या है समीकरण एक में समीकरण दो का भाग देने पर, भाग देने तो भाग देते हैं। समीकरण एक कितनी है, एच एम, तो लिख लेंगे ये बायां पक्ष एच एम बटे आर बराबर, इसका आगे u square sine square theta, तो क्या लिख लिया u square sine square theta बटे कितना आ गया टू जी, तो नीचे लिख लिया टू जी मल्टीप्लाई, भाग देंगे इस वाले समीकरण का भाग, तो यू स्क्वायर यह आ गया u square two sine theta into cos theta और बटे जी कहाँ चले जाएगा ऊपर, मल्टीप्लाई क्या आ गया जी। तो देखिए जी से तो जी कट गया, साइन यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कर दिया, साइन स्क्वायर थीटा है ये नीचे साइन थीटा, तो इससे ये कट गया तो एक घात बच गई, तो नीचे इधर की ओर क्या बच गया, ये बच गया साइन थीटा बटे दो की दो में गुणा चार इंटू कॉस थीटा, ये क्या है एच एम बटे, यहाँ आ गया एच एम बटे आर, और फोर की यहाँ मल्टीप्लाई कर दे तो फोर एच एम बटे आर बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा यानी कि टेन थीटा, तो यहाँ से निकल गया थीटा बराबर tan inverse four H M बटे आर। यही प्रूफ करना था यहाँ पर। हम्म, यहाँ पर फोर नहीं है, हमारा फोर आ रहा है, देखें नहीं इसमें भी क्या है फोर ही है। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। प्रश्न की जो भी हम कह सकते हैं ऐसे प्रश्नों को आपको ध्यान रखना है संकेतांकों को। ये एच एम है यानी कि मैक्सिमम ऊंचाई, आर परास है, तो सीधी बात है आपको इन दोनों फार्मूलों को यूज करना है। यहां पर हमें दे रखा था v zero y minus g t, ये किसी पी बिंदु पर या किसी अन्य बिंदु पर जो वेग होगा उसका घटक है, ये प्रारंभिक वेग का घटक है, इसका मतलब यहां पर इसको भाग दे देना है। तो इस प्रकार से कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ हमने इस चैप्टर के जो एडिशनल एक्सरसाइज है इसको कंप्लीट किया। मुझे उम्मीद है आपको काफ़ी आसानी से समझ में आया होगा। प्रक्षेप गति से रिलेटेड प्रश्न है, थोड़ा सा कोशिश करता है घुमा करके देने के लिए, लेकिन आपको बेसिक्स क्लियर हैं तो ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।